नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel engineer Gopal Patel पर। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर एक Latest Requirement आई है और यह रिक्रूटमेंट आई है ministry_of_defence की तरफ से। देख सकते हैं यहाँ पर government of India, ministry of defence, 36 field ammunition depot pin इतना। रिक्रूटमेंट नोटिस हम लोग देख लेते हैं। Application are invited from Indian nationals for the following post. The scale of pay and specification of the post are given below. तो यहाँ पर देख लेते हैं हम लोग किस पोस्ट के लिए और कितना वैकेंसी आया है। तो यहाँ पर देखिए मटेरियल असिस्टेंट के लिए टोटल 3 पोस्ट है, जिसमें 2 पोस्ट है जनरल के लिए, एक पोस्ट है ओबीसी के लिए, जिसमें एक पोस्ट ई एक्स सर्विसमैन के लिए फिक्स है। इसका पे स्केल देख लीजिए यहाँ पर लेवल फाइव, लेवल फाइव का पे स्केल शुरू होता है उनतीस हज़ार दो सौ रुपया, ठीक है, ये आपका बेसिक पे है। फिर आपका है लोअर डिवीजन क्लर्क यानी एल डी सी का, इसके लिए भी टोटल 3 पोस्ट है और ये आपका लेवल 3 का है, सॉरी लेवल 2 में आएगा। एल डी सी लेवल 2 उन्नीस हज़ार नौ सौ, ये जो बेसिक पे होता है ये आपका लेवल 2 का होता है। फिर आपका है फायरमैन का, फायरमैन में टोटल 14 पोस्ट है और ये भी आपका लेवल 2 का जॉब है। आगे हम लोग देख सकते हैं ट्रेड्समैन मेट, ट्रेड्समैन मेट में बहुत ही अधिक संख्या में वैकेंसी है, टोटल 150 वैकेंसी है, जिसमें यू आर के लिए 94, ओबीसी के लिए 31, एससी के लिए 25, फिर आपका पीएच है, फिर ईएसआई में टोटल यहाँ पर 150 पोस्ट है और ये आपका लेवल 1 बेसिक पे 18,000 रुपया। फिर आपका एमटीएस गार्डनर, इसमें टोटल 2 पोस्ट है, एमटीएस मैसेंजर एक पोस्ट है, फिर ड्राफ्टमैन इसमें भी एक पोस्ट है। मैसे एमटीएस गार्डनर और मैसेंजर ये दोनों लेवल 1 का है। फिर आपका ड्राफ्टमैन ये आपका लेवल 4 का है, ठीक है। अब हम लोग देख लेते हैं कि इस फॉर्म को कब तक अप्लाई कर सकते हैं। The last date of receipt of application इक्कीस, इक्कीस days from the date of application, ठीक है, यानी अभी अप्लीकेशन एक दो दिन पहले ही आया दोस्तों, तो मतलब मान के चलिए आज है 2 जून, तो आप लोग 21 जून तक इसको भर सकते हैं। और भरना है फिर आपको इसको सेंड करना है, सेंड करना है पोस्ट के माध्यम से, देख सकते हैं आप लोग यहाँ पर। और 28 दिन किसके लिए है, तो देखिए यहाँ पर 21 days from the date of publication of the advertisement in the employment days. In case of candidate belonging to Assam, Meghalaya, Arunachal Pradesh, Mizoram, Sikkim, Ladakh, Jammu and Kashmir, Lahaul and Spiti district of Panji sub division of Chamba district, देख लीजिए यहाँ पर इतना सारा जो डिस्ट्रिक्ट है इधर के लिए 28 डेज है। इधर के जो भी स्टूडेंट हैं वो लोग 28 दिन तक भेज सकते हैं। और फिर जो भी बाकी अदर स्टेट के हैं वो लोग के लिए इक्कीस दिन। और यहाँ पर देख लीजिए डिटेल एनालिसिस, जो डिटेल एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है W W dot dot Indian army dot N I C dot in, ये आपका है। फिर आपको देखिए कैसे होगा। मटेरियल असिस्टेंट के लिए आपका क्वालिफिकेशन क्या मांगा जा रहा है, तो मटेरियल असिस्टेंट के लिए आपका क्वालिफिकेशन मांगा जा रहा है graduate in any discipline from any recognise university, या फिर diploma in material management from any recognise institution, या फिर diploma in engineering in any discipline from recognise institution, ये आपका आ गया। फिर आपका एलडीसी के लिए ट्वेल्थ पास होना चाहिए मिनिमम क्वालिफिकेशन, फायरमैन के लिए मिनिमम टेंथ क्वालिफिकेशन होना चाहिए। फिर आपका हाइट होना चाहिए एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर मिनिमम। फिर आपका चेस्ट है जो इक्यासी सेंटीमीटर, ठीक है, फुलाकर पचासी होना चाहिए, वेट मिनिमम पच्चीस पचास के जी। ट्रेड्समैन के लिए मैट्रिकुलेशन मिनिमम क्वालिफिकेशन है। फिर आपका फिजिकल टेस्ट होगा छः मिनट में डेढ़ किलोमीटर। फिर आपका इंडोरेंस टेस्ट होगा, ये जो भी प्रक्रिया है आपका किया जाएगा, ठीक है। और फिर मैं आपको बता दूं कि देखिए एम टी एस गार्डनर के लिए यहाँ पर रिटन एग्जाम लिया जाएगा, ठीक है। एम टी एस मैसेंजर के लिए भी रिटन एग्जाम लिया जाएगा, रिटन एग्जाम लिया जाएगा। और स्टेज वन हो गया, स्टेज, स्टेज टू में क्या है, लोअर डिवीजन क्लर्क के लिए तो टाइपिंग होगा, ध्यान रखना यहाँ पर। फिर आपका देखिए सबसे फायरमैन में कि स्टेज वन में होगा physical endurance test, level two में होगा रिटन टेस्ट, उसी तरह ट्रेड्समैन में। और एम टी एस गार्डनर में सिर्फ आपका रिटन टेस्ट होगा, सिंगल रिटन टेस्ट होगा, ध्यान रखना है आप लोगों को। और इसका मैं पी डी एफ आपको telegram channel पर अपलोड कर दूंगा, अगर आप लोग telegram channel से नहीं जुड़े तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पर अभी application for the post of, यानी आपको, आपको अच्छी तरीके से इसको पढ़ना है दोस्तों। अग-, अगर कहीं भी आपको लोग डाउट है, संशय है, क्वेरी है, तो आप लोग ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। इस पीडीएफ को मैं आपको telegram channel अपलोड कर दूंगा। तो यहाँ पर देखिए आप लोग को, ये देखिए ऐसे आपको फॉर्म निकालना होगा। देखिए फिर आपको यहाँ पर अपना नाम, पोस्ट अप्लाई सब वगैरह करना होगा। देख लीजिए यहाँ पर ये आपको निकाल कर इसको पोस्ट के माध्यम से आपको सेंड करना होगा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल पर नए विजिट करें तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोग को लेटेस्ट वैकेंसी, इंपॉर्टेंट न्यूज़ के बारे में तुरंत जानकारी मिलती रहे। Thank you friends.